जय हिंद, जय भारत। तो दोस्तों यहाँ पे सेंटर की तरफ से डॉक्यूमेंट की लिस्ट कर दी गई है जारी, और यहाँ पे two signal training centre Goa की जो भर्ती होगी आपकी 1 फरवरी 2021 को, तो यहाँ पे उनके डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखना है। अगर कहीं भी आप मिस करते हो स्टेप को या बीच में काट के चले जाते हो तो भाई आप किसी ना किसी डॉक्यूमेंट में रिजेक्ट भी हो सकते हो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी तो भाई, ठीक है। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि आर्मी से रिलेटेड टीए भर्ती हो, ओपन भर्ती हो, रिलेशन भर्ती हो, सभी की इन्फॉर्मेशन हम देते हैं अपने चैनल पे साथ में। और इस वीडियो को लाइक करना, ठीक है। और सबसे पहले बात कर लें यहाँ पे, जैसे कि आपको पता है two signal training centre Goa की जो भर्ती है वो आपकी 1 फरवरी 2021 से होगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ इसका एग्ज़ाम है जो एक, 21 मार्च 2021 को कराया जा रहा है, ठीक है। शेड्यूल आप यहाँ पे देख सकते हो पूरा, जो कि शेड्यूल यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे बताया गया है। मेरी प्रीवियस, मेरी पुरानी वीडियो अगर देखते हो तो वहाँ पे मैंने पूरी डिटेल बताई हुई है इस सेंटर से रिलेटेड, तो आप उसको देख लेना। मेरे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे हम आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में लेके चलते हैं सीधी। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो सेंटर की तरफ से ये फुल चार्ट आया है और यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के बारे में हाईलाइट किया गया है। जैसे कि आप देख सकते हो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड, जो कैंडिडेट्स को डॉक्यूमेंट्स लेके आने हैं वो कौन से लेके आने हैं। तो सबसे पहले आपके पास रिलेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। और यहाँ पे एक बड़ी अच्छी बात यह है कि आप अगर आप यहाँ पे देखते हो रिलेशन सर्टिफिकेट लिखा हुआ है, और अगर आप यहाँ पे देखते हो इसकी फुल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है। जैसे कि आप यहाँ पे इस पूरे ए पॉइंट को पढ़ते हो तो पूरी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, तो आप पढ़ सकते हो कि इसमें लिखा क्या है। नेक्स्ट यहाँ पे बी पॉइंट में अगर आप देखते हो discharge book in case of ex serviceman, जिनके फादर एक्स सर्विसमैन है या ब्रदर, तो उनके पास डिस्चार्ज बुक होनी चाहिए, जैसे कि इसमें लिखा हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लें, जैसे कि आप यहाँ पे पेंसिल बुक पीपीओ ये आपको नहीं चाहिए, ये आपके लिए इतने इम्पोर्टेंट नहीं है। और ना ही ए बी पॉइंट जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो बी पॉइंट है, ये भी इम्पोर्टेंट नहीं है। और जो इम्पोर्टेंट है उनको हाईलाइट यहाँ पे किया गया है। नेक्स्ट यहाँ पे डी पॉइंट की बात करें तो जैसे कि आप देख सकते हो आपके पास 10वीं, 12वीं और 8वीं की मार्कशीट होनी चाहिए, जिस भी हिसाब से आप ट्रेड देख रहे हो। ट्रेडमैन 8वीं पास देख रहे हो तो 8वीं की मार्कशीट होनी चाहिए, 10वीं पास है जीडी देख रहे हो या ट्रेडमैन देख रहे हो तो 10वीं की होनी चाहिए। अगर टेक्निकल देख रहे हो तो आपके पास 10वीं और 12वीं दोनों होनी चाहिए। और यहाँ पे बात कर लें नीचे नेटिविटी और परमानेंट रेजिस्टेंस सर्टिफिकेट, जिसे डोमिसाइल भी बोलते हैं, ये आपके पास होना चाहिए, कंपलसरी ये सभी के पास होता है। कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, ठीक है। यहाँ पे आपको बता दूं जो कि यहाँ पे अगर आप पढ़ते हो यहाँ पे लिखा हुआ है विलेज सरपंच, ठीक है, विलेज सरपंच के थ्रू यहाँ पे बना होना चाहिए, या विलेज ऑफिसर जो भी है आपका पार्षद है या सरपंच जो भी है, आपको उसके सिग्नेचर करा लेने हैं, जो कि जनरल कास्ट वालों को, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो जनरल कास्ट वालों को, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लें करेक्टर और कंडक्ट सर्टिफिकेट। ये करेक्टर और कंडक्ट एक ही है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो बताया हुआ स्लैश लगा के। तो ये आपके पास होना चाहिए, जो कि should not be more than six month old. तो ये आपके जो अगर आप बनवाते हो तो ये सिक्स छः महीना पुराना नहीं होना चाहिए, मतलब छः महीने वैलिड होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात की है एनसीसी सर्टिफिकेट अगर है आपके पास तो लेके आ जाना। नेक्स्ट यहाँ पे अगर आप देखते हो ten copies of same photograph, तो मतलब आपके पास फ़ोटोग्राफ होनी चाहिए जो कि पासपोर्ट साइज़ होना चाहिए। तो यहाँ पे बहुत कम बोले हैं, वैसे मैं आपको बता दूँ तीस लेके आपको चलने हैं नॉर्मल, ठीक है। और नेक्स्ट यहाँ पे school certificate, school character certificate, living certificate मांगा गया है, जो कि स्कूल के थ्रू आपको करेक्टर सर्टिफिकेट बनवा लेना है, आराम से आप बनवा लोगे, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें अनमेरिड सर्टिफिकेट, जो कि आपको बनवाना है कहाँ से, विलेज सरपंच, विलेज ऑफिसर, ठीक है। मतलब सिर्फ जो विलेज में आपके सरपंच पार्षद होते हैं उनसे आपको ये बनवा लेने हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लें प्री वेरिफिकेशन और करेक्टर सर्टिफिकेट। ये भाई मैं आपको बता दूं, ये पुलिस वेरिफिकेशन की यहाँ पे बोला जा रहा है, सॉरी ये फैमिली फ़ोटो की यहाँ पे बोला जा रहा है। प्री वेरिफिकेशन और character certificate as per perform, जो कि अपेंडिक्स ए में आपको मिल जाएगा। इसका फॉर्मेट जो कि फैमिली फ़ोटो है, आपकी फैमिली डिटेल है, जिसमें आपको अपनी फैमिली डिटेल देनी होगी। साथ में आपके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड दोनों होना चाहिए, ठीक है। और ये भी आपका जो फैमिली फ़ोटो है ये भी सिक्स मंथ वैलिड होना चाहिए आपका, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लें फिर, जैसे कि आप देख सकते हो एक आपको जो पी पॉइंट है इसमें आपको एक सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा, जो कि परफॉर्म एट अपेंडिक्स सी में मिल जाएगा आपको, ठीक है। इसमें अगर आपकी एज साढ़े सत्रह से अठारह के बीच में है तो आपको ये एफिडेविट बनवाना पड़ेगा, जो कि यहाँ पे जैसे कि देख सकते हो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट क्लास फर्स्ट और एसडीएम से वेरीफाई होना चाहिए, ठीक है। दोनों से, दोनों में से किसी से भी आपका वेरीफाई होना चाहिए यहाँ पे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। नीचे अगर आप यहाँ पे देखते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है कुछ पॉइंट्स यहाँ पे दिए हुए हैं जो कि आपके लिए इतना ख़ास है नहीं। मैं आपको आगे चलता हूँ। जैसे कि इसमें बताया कि आपके पास स्पॉन्सर सर्टिफिकेट, सेल्फ सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। तो आपको ये बनवा लेना, जो कि अपेंडिक्स डी में आपको जो फॉर्मेट है उसमें मिल जाएंगे आपको ये, ठीक है। और नीचे अगर आप लेके चलते हैं तो यहाँ पे बता दिया, हाईलाइट कर दिया गया है कि ये आपके पास होने चाहिए education certificate, nativity relation certificate, sports certificate, character certificate, school sarpanch या वार्ड मास्टर कहीं से भी। कास्ट सर्टिफिकेट की बात करें एससी और एसटी वालों को, जो कि आपकी तहसीलदार और एसडीएम के थ्रू बना होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लें affidavit as per format appendix G. G जो आ, क्या कहते हैं फॉर्मेट है उसमें आपको मिल जाएगा क्या, वो हम आपको बता देते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लें Name of candidates father and mother. अगर आपकी रिलेशन सर्टिफिकेट में स्पेलिंग में वेरिएशन है, मिस्टेक है, तो आपको ये एफिडेविट बनवाना कंपलसरी है, जो कि यहाँ पे अगर आप देखते हो यहाँ पे बताया हुआ है अपेंडिक्स जी में, और ये सभी आपको बनवा लेने हैं। साथ में आपको नीचे लेके चलता हूँ, जितने भी फॉर्मेट्स दिए हुए हैं ये क्या हैं क्या नहीं है उनको मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो ये जो एफिडेविट हैं, ये मतलब बहुत सारे एफिडेविट यहाँ पे दिए हुए हैं। आपको मैं अगर इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको पूरी डिटेल के साथ मैं आपको क्लियर कर दूंगा कि ये सर्टिफिकेट क्यों मांगे गए हैं, किस लिए हैं और आपको कैसे बनवाने हैं, सभी मैं आपको अपडेट दे दूंगा। तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम हो तो अपने भाई से पूछ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे आपके लिए मैंने व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है, ठीक है। मैंने अपने व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। साथ में मेरा Telegram Group भी है जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो भी मिल जाएगा। मेरा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर भी है, वो भी आपको मिल जाएगा। तो सभी जगह से आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम पूछ सकते हो। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, ये अगर आपको पीडीएफ फाइल चाहिए तो ये पीडीएफ फाइल मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में मैंने डाली हुई है और मेरे व्हाट्सएप नंबर को आप मुझे मैसेज कीजिए, मैं आपको शेयर कर दूंगा इस पीडीएफ फाइल को अगर अभी तक आपके पास है नहीं। और कोई भी डॉक्यूमेंट्स में अगर आपको डाउट है तो भाई पूछ सकते हो, अपना बड़ा भाई समझ के मैं आपको बिल्कुल हेल्प करूँगा। और यहाँ पे जैसे कि पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है, कहीं भी डाउट हो ना पूछ लेना भाई, ठीक है। पर चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना। जय हिंद, जय भारत।